नमस्कार मैं है उनुष्का रोजगार समाचार में आपका स्वागत है आपको बताने जा रहे हैं जिसके लिए देश के किसे भी राज के कैंडिडेट फॉर्म बढ़ सकते हैं तो आए जानते हैं इन टॉप फाइब वेकेंस के बारे में सबसे पहले हम बात करेंगे साउथ इस्टन डेलवेस के द्वारा निकाली गई बहालियों के बारे में जिसम में किसे भी रिकाउगनाइज्ड यूनिवर्सिटी से डिग्री होना जरूरी है इस लिमिट की बात करें तो यहां 18 से 42 साल के बीच है जबकि एक जनवरी 2022 के हिसाब से यहां एज काउंट किया जाएगा इसे के साथ ओबीसी के लिए तीन साल रिलेक्सेशन भी मिलने वाला है अगर हम बात करें आवेदन शुल्क की तो यहां मैंसन नहीं किया गया है वही हम बात करते हैं कि अंतिम तारीक कब तक है आवेदन करने की तो यह 23 दिसंबर 2020 तक है आधिकारिक वेबसाइट की बात की जाए तो यह www.rcser.co.in है अब हम बात करेंगे 36 गट पब्लिक सर्विस कमिसन यानि की CGPSC के द्वारे निकाली गई रिक्तियों के बारे में जिसमें पत का नाम है Senior Resident Dr. Various Trade Total Number of Vacances की बात करें तो यह कुल मिलाकर 386 है श्रक्षनिक योगिता की बात की जाए तो इसमें MD MS Degree का होना Related Trade में जरूरी है वही अगर बात करें उम्रसिमा की तो यह नियूंतम 25 साल है और अधिक तम 35 साल है अगर बात की जाए आवेदन शुलक की तो जनरल और दूसरे राजियों के कैंडिडिट्स के लिए 400 रुपए आवेदन शुलक देने पड़ेंगे तो वही SC ST और OBC के टेगरी के जितने भी उमिदवार हैं उन्हें 300 रुपए आवेदन शुलक देने पड़ेंगे आवेदन की प्रकेरिया शुरू नहीं हुई है आवेदन की प्रकेरिया 16 दिसंबर 2020 से शुरू हो जाएगी वहीं आवेदन की प्रकेरिया की अंतिम तारिख की बात की जाए तो यह 14 जनवरी 2022 है आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो यहाँ psc.cg.gov.in है जिस पर जाकर आवेदन कर सकते हैं अब हम बात करेंगे नेशनल हाउसिंग बैंक यानिकी NHB की द्वारा निकाले गए डिक्तियों की बारे में जिसमें पत का नाम है असेस्टेंट मैनेजर, डेपेटी मैनेजर, रिजनल मैनेजर, टोटल नमबर अफ वेकंस की बात की जाए तो कुल मिलाकर 17 पदों पर आवेदन की मांग की गई है श्यक्षेन की योगिता की बात की जाए तो किसी भी स्ट्रिम में बैचलर डिगरी का होना, दो साल एक्सपिरियंस बैंकिंग सेक्टर में होना, इसके साथ ही CACMA और CS वाले कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते है वही उम्रसीमा की बात की जाए तो मिनिममम उम्रसीमा 21 साल है और अधितम उम्रसीमा 45 साल निर्धारित की गई है वही अगर आविदन शुर्क की बात की जाए तो जेनरल, OBC और EWS केटेगरी के अभियर्थियों को 850 रुपे देने होंगे जबकि SC, ST और PH केटेगरी के अभियर्थियों को 175 रुपे शुर्क लगने वाले है अंधिम तारीक की बात की जाए तो इन पदों पर आविदन भरने की अंधिम तारीक 30 दिसंबर तक है वही अगर बात करें आधिकारिक वेबसाइट की तो यहाँ nhb.org.in है जिस पर जाकर आप आविदन कर सकते हैं अब हम बात करेंगे टाटा मेमोडियल सेंटर के दोरा निकाली गई रिक्तियों के बारे में जिसमें पत का नाम है administrative officer, assistant account officer, assistant LDC security officer, kitchen supervisor और cook वही अगर बात की जाए total number of vacances की तो कुल मिलाकर 95 पदों पर आविदन मांगी गए है श्यक्षन एक योगिता की बात की जाए तो इसमें graduate 10th pass और PG management में होना जरूरी है साथ ही बात की जाए उम्र सीमा की तो यह 7 December 2021 के अनुसार LDC और कुक के लिए 27 साल निर्धारित है जबकि Others category के लिए 30 से 35 साल निर्धारित है वही बात की जाए आविदन शुर की तो किसी भी तरह का fee SC, ST, female, PWD, ex-service van को नहीं लगने वाला है जबकि Others के लिए यह 300 रुपे निर्धारित की गई है वही अगर हम बात करें अंतिन तारिख की तो यह 7 December 2021 है बात की जोए आधिकारिक वेबसाइट की तो यह tmc.gov.in है जिस पर जाकर आप आविदन कर सकते हैं अब हम बात करेंगे Broadcast Engineering Consultant India Limited यानि की BECIL की द्वारा निकाले गई रिख्तियों के बारे में जिसके पत का नाम है MTS Housekeeping Staff, Mali Supervisor, Garbage Collector टोटल नमबर ओवेकेंस की बात की जाए तो कुल मिलाकर 55 पदों पर आविदन की मांग की गई है श्यक्षने की योगता की बात की जाए तो सूपर वाईजर पद के लिए Graduate का होना निवार है जबकि MTS पद के लिए 10 पास होना जरूरी है बाकी के लिए 5 पास होना भी अनिवार है वेकर बात की जाए आविदन शुल्क की तो यह General OBC और Female category के अभ्यारतियों के लिए 750 रुपे लग रहे है जबकि SC, ST, EWS और PH के लिए 450 रुपे आविदन शुल्क लग रहे है बात की जाए लास्ट डेट की तो आविदन करने के अंतिमतारीक 10 दिसंबर 2000 केस है अगर हम बात करें ओफिसल वेबसाइट की तो यह BECIL.com है जिस पर जाकर आप आविदन के प्रक्रिया को पूरी कर सकते है तो आज के इन टॉप 5 रोजगार समचार में इतना ही तब तक के लिए बने रहे है विहारी न्यूस के साथ नमस्कार